पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान ख़ान ने जब अमरीका के राष्ट्रपति डोनल्ड ट्रंप से मुलाकात की तो भारत की नज़रें भी इस मुलाकात पर बनी हुई थीं। आखिरकार भारत का सबसे अहम पड़ोसी दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश के राष्ट्रपति से जो मिलने वाला था। लेकिन इस मुलाकात के बाद अमरीका के राष्ट्रपति डोनल्ड ट्रंप ने जो बात कही उससे भारत हैरान रह गया। बगल की कुर्सी में इमरान ख़ान को बैठाए ट्रंप ने कहा कि दो हफ्ते पहले उनकी मुलाकात भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से हुई। इस मुलाकात में मोदी ने उनसे कहा था कि वो Kashmir समस्या को सुलझाने के लिए मध्यस्थता करें। ट्रंप के मुंह से यह बात निकलने के बाद भारत ने भी अपना जवाब दिया। भारत के विदेश मंत्रालय ने ट्रंप की बात को खारिज करते हुए कहा कि भारत की तरफ से मध्यस्थता की कोई बात नहीं कही गई है। यही बात भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने लोकसभा में भी दोहराई है। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता हैं रवीश कुमार। उन्होंने कहा है कि भारत और पाकिस्तान के बीच सभी मुद्दों का समाधान शिमला समझौता और लाहौर घोषणा पत्र के जरिए ही हो सकता है। ये शिमला समझौता और लाहौर घोषणा पत्र हैं क्या, जिसके जरिए भारत पाकिस्तान की आपसी रंजिश को सुलझाया जा सकता है। पहले बात करते हैं शिमला समझौते की। साल उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। इस युद्ध में दोनों देशों को काफी नुकसान पहुंचा। आगे इस तरह के हालात ना बने, इसके लिए दोनों देशों के बीच दो जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को एक समझौता हुआ जो कि शिमला में हुआ और यह समझौता भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और पाकिस्तान के राष्ट्रपति जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बीच हुआ। इस समझौते के तहत भारत और पाकिस्तान दोनों ही देश एक दूसरे के भीतरी मामलों पर दखल नहीं दे सकते। दोनों देशों के बीच आपसी मुश्किलों को दूर करने के लिए शांतिपूर्ण बातचीत करने और एक दूसरे को सहमति में लेना जरूरी होगा। इस समझौते के तहत दोनों देश संयुक्त राष्ट्र के तय मानकों के हिसाब से अपनी सेनाओं का इस्तेमाल एक दूसरे के खिलाफ नहीं कर सकते। साथ ही भारत और पाकिस्तान एक दूसरे की छवि को खराब करने की कोशिशें भी नहीं कर सकते। दोनों देशों के रिश्तों को और बेहतर करने के लिए पोस्टल सेवाओं, टेलीफोन सुविधाओं, ट्रेन और बसों को चलाने की योजनाओं पर भी काम करने की बातें इस समझौते में कही गई। इसके साथ ही इन दोनों देशों को कहा गया कि वे एक दूसरे की इकोनॉमी को भी मदद पहुंचाएं। इसी समझौते में बताया गया कि जम्मू Kashmir की सीमाओं पर तैनात दोनों देशों के सेनाओं को सीज फायर का सम्मान करना होगा और किसी भी तरह की गोलीबारी नहीं करनी होगी। तो यह बात हुई शिमला समझौते की। इस समझौते की तमाम बातों पर कितना अमल होता है, कितनी बार इनका उल्लंघन होता है, यह किसी से छिपा नहीं है। अब देखते हैं लाहौर घोषणा पत्र को। यह घोषणा पत्र दो फरवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को तत्कालीन भारत के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज़ शरीफ़ के बीच हुआ। इसमें शिमला समझौते को लागू करने के साथ साथ आतंकवाद को रोकने के लिए कदम उठाना भी शामिल था। साथ ही ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने की बात भी कही गई थी।
इसके अलावा दोनों देश परमाणु हथियारों को लेकर भी आपसी भरोसे को बनाए रखने के लिए राजी हुए ताकि किसी तरह के विवाद को रोका जा सके। दो हज़ार तीन में न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा के सत्र में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज़ शरीफ़ ने कहा था कि Kashmir मुद्दे का हल संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव के तहत लिया जाए, लेकिन तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने इससे इनकार करते हुए कहा कि भारत सभी मुद्दों का समाधान सिर्फ शिमला समझौते के तहत चाहता है। फिलहाल मोदी सरकार का स्टैंड है कि जब तक पाकिस्तान आतंकवादी हमलों को नहीं रोकता है, दोनों देशों के बीच बायलैटरल टॉक्स नहीं हो सकती।